Hello everyone, तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि BBA, B pharma, BTech lateral और बीटेक फर्स्ट ईयर, इनके लिए फिजिकल रिपोर्टिंग के टाइम पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट कंपलसरी रहने चाहिए। Document required at the time of physical document verification at university. तो इसमें सबसे पहला जब आप देखेंगे पहले नंबर पर, तो यह सर्टिफिकेट ऑफ हाई स्कूल और equivalent examination for the verification of date of birth. ठीक है, तो आप किसी भी कोर्स के लिए ट्राई कर रहे हो, टेंथ की जो मार्कशीट है वो इंपॉर्टेंट है। दूसरा जो the candidate seeking admission in BBA and B pharma must upload original marksheet of the qualifying examination. ठीक है, तो ये बीबीए बी फार्मा के लिए मैं इसलिए चूज किया हूँ ताकि सबको कॉमन मैं बता सकूँ। तो आप बीटेक फर्स्ट ईयर के लिए भी हो तब भी आपके लिए जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है, जो कि आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट है, वो इंपॉर्टेंट है। ओरिजिनल फॉर्म, कॉपी फोटोकॉपी नहीं। ठीक है, the candidate seeking admission in BTech lateral entry, ठीक है, या फिर बी फार्मा लेटरल एंट्री। तो बीटेक और बी फार्मा लेटरल एंट्री के लिए क्या है कि कुछ लोग डिप्लोमा किए होंगे या फिर कुछ लोग बीएससी ग्रेजुएट होंगे, तो उनका रिजल्ट अभी अवेटेड हो सकता है। ठीक है, तो मैंने इससे पहले एक वीडियो डाला है जहां पर मैंने बताया है कि अवेटेड रिजल्ट के लिए एक एफिडेविट सबमिट करना है, तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं और वहां से एफिडेविट डाउनलोड करके भर के उसको सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, बाकी बीटेक फर्स्ट ईयर के लिए मुझे नहीं लगता कि किसी का रिजल्ट अवेटेड होगा, ट्वेल्थ के रिजल्ट बहुत पहले आ चुके हैं। डोमिसाइल और कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर बहुत ध्यान दीजिएगा कि domicile certificate of the parents, ठीक है, पेरेंट्स यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि फादर और मदर ओनली, ठीक है, लेकिन कौन, जो कि अपना ट्वेल्थ जो है पास किए हैं आउटसाइड यूपी से, जो यूपी से पास किए हैं वो जरूरी नहीं है उनको सबमिट करना। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं कि the candidate qualify examination from UP need not to upload the domicile certificate of the parents, आपको पेरेंट्स का नहीं चाहिए, चल जाएगा। कैटेगरी सर्टिफिकेट ऑफ ईडब्ल्यूएस, तो ईडब्ल्यूएस हो गया, चाहे ओबीसी हो गया या फिर एससी एसटी हो गया, आपको हमेशा थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद का ही इस साल का रिसेंट जो है कैटेगरी सर्टिफिकेट ले जाना है। अगला जो है फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए है, तो जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है वो अपना सर्टिफिकेट ओरिजिनल फॉर्मेट का लेकर के जाएंगे। ठीक है, आगे आएंगे तो आप देखेंगे नाइन नंबर पे आर्म फोर्सेस के लिए और फ्रीडम फाइटर के लिए गवर्नमेंट सर्टिफिकेट आपके लिए मैंडेटरी है फिजिकल रिपोर्टिंग के टाइम पे। और इलेवेंथ जो है वो है medical certificate as prescribed in the university brochure 2023 available on the university website at the time of reporting to the university. ठीक है, तो मेडिकल सर्टिफिकेट आपके सीएमओ के द्वारा सर्टिफाइड मेडिकल सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। बाकी अगर बात करें drop year certificate, anti ragging certificate और अदर सर्टिफिकेट है, टीसी, मार्कशीट, माइग्रेशन, इन सबके लिए परेशान नहीं होना। ये जो यहाँ पर ग्यारह पॉइंट मैंने अभी डिस्कस किए हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट है और यही इंपॉर्टेंट है आपके फिजिकल रिपोर्टिंग के टाइम पर। तो अब शायद कोई इशू नहीं आना चाहिए। बाकी अभी जो बीटेक फर्स्ट ईयर के बच्चे पूछ रहे हैं कि हॉस्टल की मेस की और जो बची हुई फिफ्टी थाउजेंड है उसको एक साथ डिपॉजिट करना पड़ेगा, तो हाँ आपको एक साथ डिपॉजिट करना पड़ेगा। डिमांड ड्राफ्ट ले जाना है तो नहीं, ऑनलाइन आपको एक ईमेल आएगा, वहाँ से आप भर सकते हैं फीस। और हॉस्टल अलॉटमेंट का क्या सीन है तो उसके लिए भी वेबसाइट पर नोटिस आएगी जहाँ पे आप अपने हॉस्टल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको आपके घर यूनिवर्सिटी से जो घर के डिस्टेंस है उस हिसाब से हॉस्टल अलॉट होगा। ठीक है, तो आई थिंक आपके ये फिजिकल रिपोर्टिंग से डाउट क्लियर हो गए होंगे। बाकी फिजिकल रिपोर्टिंग की डेट क्या है तो शायद फिफ्थ राउंड के बाद क्लियर डेट आए, अभी तो टेंटेटिवली फोर्थ फाइव है, तो उस पर स्टिक रहना पड़ेगा। Thank you so much.